हेलो एवरीवन वेलकम टू माई चैनल आज हम लोग जो है प्लग एंप्ले एक एंप्लिफायर लगा रहे हैं जो कि हम इस कार के अंदर पहले ऑडियो इंस्ट्रॉल कर शुके हैं नाकमिची कंपनी का एंड्रोइट और ब्लाम कंपनी के स्पीकर्स लगाए थे आज इसमें हम चत्राइब चैनल नि कला है का शुक फराइब लगेंचि फ्लान ग्लिफर एंजी क्यू एंप्लिफाय अ क्याम्प्लिफर हैं इसका की इसका कनेक्टर है कुई कोई एक्स्टा वाइंग नहीं करने कार के अंदर जस्ट प्लग एंड प्ली है और बहुत ही इजी गोई इंस्टॉल है आईए मैं आपको दिखाता हूं कि इस तरीके से इस्टॉल कर सकते हैं इसको जो स्टीरो के बैक साइड पर कनेक्टर है उसको हम निकालके इस अम्प्लिफायर में लगाएंगे जो कि इसका आउपूट वाला पॉइंट है और जो यह कनेक्टर है इसमें इन्पूट में लगेगा और यह स्टीरो की बैक साइड पर प्लाग हो जाएगा just plug and play है यह amplifier हमारा install हो चुका है यह इसके tuning के options है कि जो हमने tune करना हो speaker को output base कितना देना है vocal gain कितनी खोलनी है वो सब हम manually control कर सकते हैं और जो output का difference है just double है अगर आप direct stereo से play करते हैं और आप amplifier यह लगा के complete plug and play जो है लगा के जब install करके इसको play करते हैं और कोई आपको extra wiring नहीं करना कुछ भी नहीं करना कुछ भी नहीं है सब को neat and clean काम है आपके सामने देखा आपने बिल्कुल मैंने पांच मिल लगे है मुझे अंप्लिफार इंस्टॉल करने में और आपट अमेजिंग आपट पूट है कोई भी वार कट नहीं है हर कार में जिसमें भी आप Android लगवाते हैं नाकमीची कमनी का उसके साथ यह compatible है नाकमीची के लगा कोई भी Android अगर आप और भी दूसरे लगाते हैं तो उसके साथ भी compatible है हम लोगों ने नाकमीची का Android लगा है नाकमीची का ही अम्प्लिफार लगा है complete plug-n पे without wire cut और output मैं दुबारा बताना चाहूँगा जितनी output direct stereo के साथ आती है अम्प्लिफार लगाती है जास double output bass और vocal clarity भी बहुत ही amazing आती है इसमें और कोई भी हमें cutting नहीं करनी कार के अंदर थैंक्यू सो मच अगर आपके मेरी वीडियो पसंद आई है अगर आप चाहते है कि मैं और विडियो बनाओं आपके शेयर करूं तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए like कीजिए और जितना हो सकता है share कीजिए Thank you so much